durg में यातायात विभाग द्वारा लगातार वाहनों पर कार्रवाई कर समझाइश दी जा रही है। इसी कड़ी में एक ड्राइवर को नशे के सेवन में नो एंट्री में वाहन चलाते पाया गया, जिस पर कार्रवाई कर वाहन को जब्त किया गया।
durg में यातायात पुलिस विभाग द्वारा लगातार वाहन चालकों को नशे का सेवन न करने और नो एंट्री में भारी वाहनों को न चलाने समझाइश दी जा रही है। इसी कड़ी में सुबह नए यातायात प्रभारी आनंद शुक्ला द्वारा शहर में नो एंट्री टाइम जोन में हैवी वाहनों के प्रवेश पर लगातार कार्रवाई की गई। सुबह दो हैवी वाहन हनुमंत राइस मिल के वाहन, जिसके चालक के नशे में होने तथा नो एंट्री टाइम जोन में शहर में प्रवेश करने पर पकड़ा गया। यातायात पुलिस द्वारा कार्रवाई कर दोनों वाहनों को थाना लाया गया। बता दें, durg शहर में सुरक्षित यातायात के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में इन दिनों यातायात पुलिस के निरीक्षक आनंद शुक्ला के निर्देश पर यातायात पुलिस द्वारा दो वाहनों पर कार्रवाई कर वाहन को पकड़ा गया। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.